हमारी प्रत्वीफर वर्तमान समय में हाथियों की केवल दो ही प्रजातियां बची हैं दुनिया में प्राप्त जीवास्मों से पता चला है कि आज से पांच करोर साल पहले हाथियों की करीब एक सो सकतर प्रजातिया पाई जाती थी दोस्तों हाती संसार का सबसे भारी स्तल जीव है आम तोर पर इनका वजन एक हजार किलो तक होता है कुछ बहुत बड़े हातियों का वजन 32,000 किलो तक भी हो सकता है हाती एक लौता ऐसा जानवर है जिसके चार गुटने होते हैं और वे खुद कून नहीं सकता है इनकी चम्री लगो एक इंच तक मोटी होती है हाती के शरीर का सबसे मुलाइम हिस्सा उनके कान के पीछे होता है जिसे क्यूनल कहते है हातियों को समालने वाले लोग अपने पैरों का उप्योग करके क्यूनल के जरीया हातियों को अपने काभू में करते हैं हाती अपनी सूर से फर्ष कर गिरा छोटा सा सिक्का भी उठा सकता है इनकी सूर उपरी होट और नाक से जुड़ी होती है सभी जानवरों के मुकाबले हाती अपने शरीर के बड़े होने के साथ उनका दिमाग भी बाकी जानवरों से ज़्यादा होता है दोस्तों दुनिया में हाती एक ऐसा जानवर है जो लेट कर या फिर बैट कर नहीं बलकि खड़े-खड़े ही सोते हैं हाती दिन में जादा से जादा चार घंटे ही सोते हैं दोस्तों हाती के बारे में जानते हुए ये मत भूल जाईएगा कि आपको मेरी वीडियो को लाइक भी करना है हाती एक ऐसा शाकाहारी जानवर है जो भीविन प्रकार के पौदे पत्ते फलाधी खाकर ही अपना पेट भरते हैं ये किसी जानवर का शिकान नहीं करते हैं और मास खाने का तो इन्हें बिलकुल भी शौक नहीं तो केवस शाकाहारी बोजन खाने के शौकीन होते हैं और प्रतिलिन लगबख अपने 16 घंटे बोजन करने में ही बिता देते हैं इस तरह रोज 16 घंटे खाना खाने से 600 पाउंड तक का खाना खा जाते हैं हाथियों का इनके शरीर की तरह बड़े होने के साथ ही इनकी भूक और प्याज भी काफी बड़ी होती है हाथि अगर पानी पीते हैं तो एक साथ 8-9 लीटर एक साथ पी जाते हैं दोस्तों हाथि सभी जानवरों में से सबसे ज़्यादा समझदार होते हैं और किसी को भी अबने के लिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए और थैंक्यू पॉर वाचिंग में